वेलकम टू अलमोस्ट एक्सो गाईस, आज की सुड़ी हम बात करेंगे Realme Narzo 20 Pro जो डिवाइस है इस डिवाइस के लिए नियो अपडेट को कब तक रोल आउट किया जाएगा Realme के और से, उसके कंफर्म डेट के बारे में बताऊंगा साथी साथ उस अपडेट के साथ मैं आपके डिवाइस में क्या कूछ चेंजेस देखने को मिलेगा यहाँ पर मैं आपको बतना चूँगा आपके डिवाइस में Android 12 और Realme UI 350 का जो सपोर्ट है वह आपर देखने को मिलेगा या फिर नहीं वीडियो का स्टाट से एन तक जरूर देखने का तक दिगर इंफ्रमेशन आपको पूरी तरह समझ में आ जाए तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर बात करते हैं Realme 920 Pro डिवाइस के न्यू अपडेट के बारे में यहां पर आपको आपके डिवाइस की सेटिंग में चलेना है सेटिंग में जाने के बाद आपको सॉप्ट अडेर पे क्लिक करना है वहां पर आपको क्लिक करोगो तो आपको डिवाइस में लेटेस्ट अपडेटेट है तो कोई बात नहीं अगर आपके डिवाइस में अपडे देखने को मिलेगा, यानि कि आपको 15 मार्च तक यापर अपडेट देखने को मिलेगा आपके device में, तो यहार आपको active रहना होगा, यह पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस update के साथ में आपके device में क्या कुछ changes देखने को मिलेगा, तो आपके device में new version को provide किया जाएगा, साथी साथ device में new security page को provide किया जाएगा device में जो भी छोटे मोटे problem देखने को मिल रहे है तो इन सारे problem को solve किया जाएगा इसी new update के साथ में device की performance and stability को और भी अधा improvement कर दिया जाएगा तियार आप तब तक ले थोड़ा सा wait कर लिजेगा आपके device में भी update देखने को मिल जाएगा अब बात करते कि अब आपके device में android 12 और realme UI 350 का early access beta phone को like किया जाएगा यार फिर नहीं तो मैं आपको बदाना चाहँगा realme के और से realme UI 350 का जो road में provide किया गया है उस road map में आपके realme narzo 20 pro device का name अभी देखने को नहीं मिलता है अगर realme के और से realme UI 350 का next road map को provide किया जाएगा उस road map में आपके device का name mention होता है तो आपके device में भी android 12 और realme UI 350 का support देखने को मिलेगा आपके device को या पर realme UI 350 का support भी देखने को मिल सकता है वो केसे में आपको बताना जाओंगा आपके device में जो processor लगा हुआ है MediaTek Helio G95 का processor है जो की 2 GHz primary clock speed and secondary clock speed आपको 2 GHz की देखने को मिलती है क्यावर में आपको बताना जाओंगा आपको तब तक लिए थोड़ा सा wait कर लेना रियल मी की और से officially कोई भी इसके regarding confirmation आती है तो हमारे चैनल पर आपको वीडियो के थूँ information प्रोवाइड कर दी जाएगी तो यार इस वड़े में इतना है अगर वीडियो अच्छ लेगी है तो वीडियो का लाइक कर देना अधिक जान का रिकले में टेलीग्राम ग्रूप में आपको जोईन हो जाना है मिल तक लिए उड़े में तब तक लिए बाबाई टेक क्या